ASSALAMUALAIKUM, welcome to APNA KITCHEN। मेरा नाम है राहत और आज हम बनाएंगे Chicken Chatkaredaar। Chicken Chatkaredaar बनाने के लिए हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए 500 ग्राम chicken, 1 टीस्पून लाल मिर्ची पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 पिंच हल्दी, नमक, हाफ टी स्पून काली मिर्ची पाउडर, 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 टीस्पून दही, हाफ कप कोतमीर, 1 इंच बारीक कट किए हुए अदरक के टुकड़े, 10 से 12 करी पत्ते, 2 हरी मिर्ची, 1 टीस्पून राई, 1 टीस्पून ज़ीरा, 4 से 5 मेथी दाना, 4 से 5 कलौंजी, एक सूखी लाल मिर्ची। एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, उसमें अदरक के बारीक कट किए हुए टुकड़े डालेंगे, फिर कलौंजी डालेंगे, मेथी दाने ऐड करेंगे, फिर इन सबको थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। जब ये थोड़ा फ्राई हो जाए इसमें chicken डालेंगे, फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और कलर थोड़ा चेंज होने तक पका लेंगे। कलर चेंज होने पर हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, फिर अच्छे से मिला लेंगे। फिर सारे मसाले डालेंगे, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया, ज़ीरा पाउडर, नमक, हल्दी, काली मिर्ची पाउडर। फिर इन सबको chicken के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे, हरी मिर्ची को तोड़कर डालेंगे, कोतमीर डालेंगे, फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस chicken में हर किस्म की मिर्ची है, सबके अपने अपने फ्लेवर है, पर सबकी क्वांटिटी कम है। हमारे chicken के फ्लेवर के लिए सब ज़रूरी है। हमें इस रेसिपी में पानी यूज़ नहीं करना है, chicken अपने ही पानी में गल जाएगा, तो पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसे ढक्कन लगाकर 2 से 3 मिनट पका लेंगे। 2 से 3 मिनट हो चुके हैं, मसाले chicken में अच्छे से इंटैक्ट हो गए हैं। अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे। फिर इसमें दही ऐड करेंगे। आप चाहे तो दही की जगह विनेगर या नींबू का रस भी डाल सकते हैं, लेकिन कुछ खट्टा डालना ज़रूरी है। इससे chicken को अच्छा और चटकारेदार फ्लेवर मिलता है। इसे अच्छे से मिक्स करके ढक्कन लगाकर 2 से 3 मिनट पकने देंगे। तब तक बघार के लिए एक बर्तन में तेल लेंगे, इसमें ज़ीरा डालेंगे, राई डालेंगे, सूखी लाल मिर्ची डालेंगे, कलौंजी डालेंगे, मेथी दाना डालेंगे, कड़ी पत्ता डालेंगे, फिर अच्छे से फ्राई होने देंगे। फिर chicken का ढक्कन हटा लेंगे, एक बार मिला लेंगे।
फिर बघार को chicken में डालेंगे। फिर इसमें कोतमीर डालेंगे। इसे थोड़ी देर पकने देंगे, फिर डिश आउट कर लेंगे। लीजिए तैयार है Chicken Chatkaredaar. ऐसे ही अच्छे अच्छे रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। हमें अपने फीडबैक ज़रूर दें और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमें कमेंट और सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा।